जय हिंद। बीता हुआ साल यानी कि 2021 आईपीओ मार्केट के नाम रहा। एक के बाद एक सड़सठ कंपनियों ने अपने आईपीओ लेकर आए और कमाने वालों ने खूब कमाई की। लेकिन यह साल यानी कि 2022 भी आईपीओ मार्केट में एक नया कीर्तिमान रचने जा रहा है। इस साल की जो सबसे mega ipo है उसका नाम है एलआईसी। इसका लोगों को बेसब्री से इंतजार है, लेकिन अब मुकेश अंबानी ने एक नया दांव खेल दिया है। सी एल एस ए यानी कि विदेशी ब्रोकरेज, यह एक विदेशी ब्रोकरेज हाउस है। इसने दावा किया है कि मुकेश अंबानी की रिलायंस जियो का आईपीओ भी इसी साल आने जा रहा है। अगर यह कंपनी इस साल आईपीओ लेकर आती है तो रिलायंस इंडस्ट्री के बाद यह भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। हालांकि एलआईसी का जब आईपीओ आएगा तो भारत की सबसे बड़ी कंपनी एलआईसी बन जाएगी, अभी रिलायंस इंडस्ट्री है। तो चलिए समझते हैं इस वीडियो में कि आखिर Reliance Jio IPO के जरिए इस बाजार से कितना रुपया उठाना चाहता है, इस कंपनी को Share Market में लिस्टेड हो जाने के बाद इसके जो कस्टमर्स हैं उनको क्या क्या बेनिफिट होगा तथा टेलीकॉम सेक्टर में क्या क्या बदलाव आएंगे, एक एक चीज़ पर तसल्ली से बात होगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। रिलायंस जियो जिसका आईपीओ इसी साल 2022 में आने की संभावना है, इसका आईपीओ आने के बाद ये रिलायंस इंडस्ट्री के बाद भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। अभी भारत की सबसे बड़ी कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्री, और जब एलआईसी का आईपीओ आएगा तो सबसे जो बड़ी कंपनी हो जाएगी वो हो जाएगी एलआईसी। अब समझिए, रिलायंस जियो साल 2020 में अपनी 33% हिस्सेदारी ऑलरेडी 13 इन्वेस्टर्स को बेच चुका है, और इस 13 इन्वेस्टर्स में जिसके पास रिलायंस जियो की सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है वो है फेसबुक। फेसबुक के पास रिलायंस जियो की 10% हिस्सेदारी है। उसके बाद आता है गूगल, गूगल के पास रिलायंस जियो की 8% हिस्सेदारी है। तो 33% हिस्सेदारी बेचने के बाद रिलायंस जियो के पास अब यानी कि फ़िलहाल जो प्रमोटर्स होल्डिंग है वो है 67% साल 2021 में। लेकिन यहाँ भी ध्यान देने वाली बात यह है कि 67% में 50% हिस्सेदारी अकेले रिलायंस इंडस्ट्री के पास है। जियो के पास एक्चुअल हिस्सेदारी सिर्फ 17% है, और इसी 17% को रिलायंस जियो बेचकर बाजार से कुछ रुपया उठाना चाहता है। चलिए उसके बारे में समझते हैं। देखिए, रिलायंस जियो के पास वर्तमान में 17% हिस्सेदारी है और इसी 17% हिस्सेदारी को बेचकर वो बाजार से पचासी हज़ार करोड़ रुपया उठाना चाहता है। पचासी हज़ार करोड़ काफ़ी हैवी अमाउंट है और इसकी जानकारी दी है सी एल एस से। यह विदेशी ब्रोकरेज हाउस है, इसी ने यह दावा किया है कि रिलायंस जियो का आईपीओ आने वाला है और पचासी हज़ार करोड़ रुपया सत्रह परसेंट हिस्सेदारी को बेचकर वो बाजार से उठाना चाहता है। देखिए, रिलायंस जियो अपने सत्तर, सत्रह परसेंट हिस्सेदारी, इसका जो अब एक्चुअल हिस्सेदारी है सत्रह परसेंट, उसको बेचकर पचासी हज़ार करोड़ रुपया इस मार्केट से उठाना चाहती है। यह काफ़ी हैवी अमाउंट है, पचासी हज़ार करोड़। पचासी हज़ार करोड़ रुपया आने के बाद यह भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। सी एल एस ए जो विदेशी ब्रोकरेज हाउस है, इसने दावा किया है कि इसका आईपीओ इस साल आएगा और पचासी हज़ार करोड़ रुपया इस बाजार से उठाएगा। अब रिलायंस जियो का आईपीओ आने के बाद Share Market में एक बार जब कंपनी लिस्टेड हो जाती है तब टेलीकॉम सेक्टर, जितने भी टेलीकॉम सेक्टर सब में बदलाव आएंगे तो फिक्स है। और देखिए, रिलायंस जियो का जब आईपीओ आ जाएगा, अभी जियो के पास 43 करोड़ एक्टिव उसके कस्टमर्स हैं, एयरटेल के पास 32 करोड़ और वोडाफोन आईपीओ के आइडिया के पास 27 करोड़। लेकिन रिलायंस जियो का आईपीओ आने के बाद जो 43 करोड़ इसके कस्टमर्स हैं इसमें भी बढ़ोतरी होगी, ये अच्छी बात है। और एक बात कि इस साल रिलायंस जियो, एलआईसी के अलावा भी कई बड़ी कंपनियां अपने आईपीओ लेकर आने के लिए तैयार हैं। उसमें ओयो, फ्लिप, स्नैपडील, फ्लिपकार्ट, ड्रोम तमाम ऐसी कंपनियां हैं।
आप बस रेडी रहिए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, जो मैं बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, आप कुछ जानना चाहते हैं तो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।